नमस्कार सभी को ये सामाने ग्यान के कुछ most important प्रेशन है जो आपके आने वाले एक्जाम में काफी help करेंगे तो पहला है भारत का सरप्रेथम राश्ट्री या उद्धान कौन सा है तो इसका सयुत्तर होगा जिम कारवेट नेशनल उद्धान जिसकी स्थापना 1936 में हुई थी तो next question है प्रत्वी पर पहुँचने से पहले ओजोन परत किन किरनों को अवसोसित करती है तो इसका सयुत्तर होगा पराबैगनी किरनों को तो next question है ध्वैनी या ध्वैनी प्रदूशन किस में मापा जाता है तो इसका सयुत्तर हो जाएगा डैसीवल में अगर आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं तो next question है कौनसी अंतर राश्टरिय संस्था पूरे विस्व में पर्यावरान सुरच्छा की देख भाल करती है तो इसका सयुत्तर हो जाएगा UN यानि United Nations इसकी इस्थापना 1945 में होई थी very important है आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं तो next question है वायू मंडल की सबसे ठंडी परत कौनसी होती है तो इसका सयुत्तर हो जाएगा मध्य मंडल अगला question है भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की सुरुवात कभ होई थी तो इसका सयुत्तर हो जाएगा 1973 में यानि 1973 इसलिए सबी प्रेशनों को अच्छे से पढ़िए अगला question है LPG किसका संचिप्त रूप है तो इसका सयुत्तर हो जाएगा लिक्विफाइड पैट्रोलियम गैस यानि LPG की फुल फॉर्म लिक्विफाइड पैट्रोलियम गैस तो next question है CNG संचिप्त रूप किसका है तो इसका सयुत्तर होगा compressed natural gas तो LPG की फुल फॉर्म लिक्विफाइड पैट्रोलियम गैस और CNG की फुल फॉर्म compressed natural gas याद रखिए पूछे जाते हैं next question है जीव के वियाभार का अध्यन को क्या कहते हैं तो इसका सयुत्तर हो जाएगा जीवों के वियाभार के अध्यन को ethology कहते हैं अगर प्रेशन आपको अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और लोगों तक share जरूर कीजिए ताकि ये महत्रपूर्ण प्रेशन और लोगों तक पहुंच सकें तो नेक्स्ट कोशन है पेड़ पौधे प्रेशन को घटाते हैं क्योंकि वे क्या अवसोसित करते हैं तो इसका सयुत्तर हो जाएगा पेड़ पौधे CO2 यानि कारवन डाय और अकसाइड को अवसोसित करते हैं नेक्स्ट कोशन है भूकम्प किस से मापा जाता है तो इसका सयुत्तर हो जाएगा रेक्टर पेमानी में नेक्स्ट कोशन है महासाग्रों में जल इस्तर व्रद्धी का मुख्य कारण क्या होता है तो इसका सयुत्तर हो जाएगा धुर्विय पिरदेशों में बरप का पिघलना आपको जो एप्रेशन में हत्रपूर्ण लगता है आप उसे नोट डाउन कर सकते हैं तो नेक्स्ट कोशन है वह लवण जो जलका अवसोशन करता है क्या कहलाता है तो इसका सेयुत्तर हो जाएगा हेग्रोस्कॉपिक लवण नेक्स्ट कोशन है किसी नदी के प्रदूशन इस्तर की माप किसके द्वारा की जाती है तो इसका सेयुत्तर हो जाएगा BOD यानि Biochemical Oxygen Demand अगर BOD का इस्तर चार की नीचे होता है तो वो नदी प्रदूशित मानी जाती है नेक्स्ट कोशन है वायू प्रदूशन को कैसे कम किया जा सकता है तो इसका सेयुत्तर हो जाएगा विरक्षों द्वारा और डेली बेस पर आपके लिए GKGS की ऐसी क्यूज आती रहती है तो आप पेज को फॉलो कर लिजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए नेक्स्ट कोशन है प्रकास संसलेशन किसके द्वारा संपादित होता है तो इसका सेयुत्तर हो जाएगा सभी हरे पोधों द्वारा नेक्स्ट कोशन है किस राज्य में गल्फ ओफ मननार मेरिन राष्ट्रिय पार्क इस्तित है तो इसका सेयुत्तर हो जाएगा तमिलनानू में तो नेक्स्ट कोशन है किस एक प्राणी को किसान का मित्र कहा जाता है तो इसका सेयुत्तर हो जाएगा कैंचुए को क्योंकि कैंचुआ मिट्टी को कंपोष्ट करके उसे उपजाव बनाता है तो next question है पर्यावरण को बचाने के लिए चिपको आंदोलन से कौन सा राज्य जुड़ा हुआ है तो इसकी सहीत्तर हो जाएगा उत्राखंड उत्राखंड में चिपको आंदोलन की सुरुवात हुई थी तो next question है सूर्य की हानिकारक किरणों से प्रत्थवी को कौन सा इस्तर सुरच्चित रखता है तो इसका सहीत्तर हो जाएगा ओजोन इस्तर अगला question है तो इसका सहीत्तर हो जाएगा आयोडीन का आयोडीन समुद्री सहवालों से ही प्राप्त होता है यानि नमक तो next question है सैक यानि लाइकेन क्या है तो लाइकेन एक सहजीवी है और सहजीवी से तात पर्रे उन जीवों से है जो परसपर एक दूसरे के ऊपर निर्वर रहते हैं और साथ में अपना जीवन यापन करते हैं तो next question है CNG का इधन के रूप में किसमें इस्तिमाल होता है तो इसका सहीत्तर हो जाएगा वहानों एवं उद्धोगों में तो last question है भारत के एक इस राज्य में विसाका पटनम बंदर गहा इस्तित है तो इसका सहीत्तर हो जाएगा आंधर प्रिदेश में तो आज के प्रेशन आपको कैसे लगे आप कमेंट करके जरूर बता सकते हैं और डेली जी के जियस और करन्ट अफियर्स पढ़ने के लिए आप हमारी यूट्यूब चैनल सिक्षा मेरी दोस्त को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वहाँ पर जो वीडियो हैं उनको देखिए वो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी